आज हम लोग class 6 में home science पढ़ेंगे chapter 12 ठीके क्या है chapter 12 का नाम तो धुलाई कला आज हम लोग धुलाई कला के बारे में इस chapter में पढ़ेंगे तो चलिए हम लोग chapter शुड़ू करते हैं नीना आज एक party में गई थी उसके भगल में बार बार नाक पर रुमाल रखती रेखा भी बैठी हुई थी तभी वहाँ मीना आई वज्यों ही नीना के भगल में बैठी कि अचानक उठी और छीची करती हुई आगे की seat पर बैठ गई थोड़ी देर बाद रेखा भी उठकर आ गई मीना ने रेखा से कहा रेखा तुम्हें नीना के पास से नहीं आना चाहिए था विचारी क्या सोच रही होगी तो बच्चों ऐसा क्यों हुआ नीना जो थी वो बदबू दे रही थी यानि कि उसके बगल में जो भी बैठता थ तो उसको बदबू लगती थी तो इस वज़े से वो नाक पर रुमाल रख लेती थी ठीक है तो क्या हुआ कि नीना जो थी जब पार्टी में गई थी तो उसके बगल में बार बार नाक पर रखती थी कौन रेखा तो नाक पर रुमाल रखने वाली जो रेखा थी उसको बार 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 नाक पर रुमाल रखती थी तो अब आप बता सकते हैं कि रेखा और नीना ने ऐसा क्यों किया उन्होंने ऐसा इसलिए किया क्योंकि नीना ने जो कपड़े पहने थे उनमें से बद्बू आ रही थी तो हम प्रती दीन इसनान करते हैं तो नियमित प्रयोग में आने वाले वस्तरों को भी धोते रहना चाहिए गंदे कपड़े पहनने से हमारे इसनान करने का कोई अर्थ नहीं रहता है यानि हम नहा लिए फिर अगर हम गंदा कपड़ा पहन लिए तो उस गंदे कपड़े से बद्बू आती रहती है तो इस प्रकार क्या होगा हमारा नहाना बेकार जाएगा तो इस वज़े से क्या हुआ कि वो जो नीना थी वो बद्बू दे रही थी इस वज़े से वो रेखा और मीना ने क्या किया अपने वहां से हटने लगी और चीची करके वहां से हट गई ठीक है तो इस तरह से हुआ क्या फिर कि जब हम अपने कपड़े को अच्छी तरह से साफ से धोते हैं तो कपड़े से कभी बद्बू नहीं आती है तो नियमित रूप से कपड़ों की दुलाई शारिरिक मानसिक स्वास्त के लिए जरूरी होता है तो आईए जाने की वस्तर किस कारड़ों से धोते हैं क्यों धोते हैं क्योंकि कपड़ों की सफाई के लिए धोते हैं कपड़ों में दुरुगंद नहों इसलिए धोते हैं उसकी सुन्दर्ता के लिए धोते हैं उसके सुरक्षा के लिए दोते हैं उत्तम स्वास्त के लिए हम साफ सुत्रा कपड़ा पहनेंगे तो स्वास्त भी अच्छा होगा और व्यक्तिकत में निखार होगा यानि देखने में भी सुन्दर लगेंगे आगे हम लोग पढ़ेंगे वस्त्रों को धोने से होने वाले लाब क्या-क्या लाब होते हैं हम कापड़ों fronts पार्टी समारों में शादीविया में उठने बैकने और बातges 요रे हैं अच्छा कपड़ा है एइद्न लुक अ के बैठो तो लोग खुश हमकिने और कंदर कोई सफाई अ यहां चे लग रहे हैं revolves Accountaire प्रियाप्त मेहनत से स्वस्त होता है यानि कि हमको अपना काम स्वैम करना चाहिए अपने कपड़ों को खुद धोईए ठीके बच्चों तो मनुश्य के स्वास्त का कपड़ों की धुलाई के साथ गहरा संबंद होता है हमें अपने निमित प्रियोग में आने वाले वस्तरों जैसे पहनने औरने भी चाने अने प्रियोग में आने वाले वस्तरों की निमित रूप से धुलाई करते रहना चाहिए अब धुलाई करने से पहले हम किन किन बातों को ध्यान में रखेंगे इसके बारे में जानते हैं तो देखिए कि अगर सफेद कपड़ा है तो उसको रंगीन कपड़ों से अलग दोना चाहिए देख लेना चाहिए कि कोई कपड़ा फटा है या जला तो नहीं है यदि जला है अगर वो जला हुआ है तो उसकी मरमत करने के बाद दोना चाहिए यदि हम उसकी मरमत नहीं करते हैं जला कपड़ा है और उसको दोने लगते हैं तो क्या होगा उसको दोने से क्या होगा कि वो जहां पर जला हुआ है वो और ज्यादा फट जाएगा दोने से पुर्फ कपडों की जेब को भी चेक कर लेना चाहिए कि कहीं कोई उसमें रुपए तो नहीं है या रुपए पैसा या कोई जरूरी कागजात तो नहीं रखा है तो इस वज़े से उसको दो चेक कर लेना चाहिए रोगी के वस्रों को अलग गर्म पानी में उबाल कर अच्छी तरह से दो कर दूप में सुखाएं ताकि उसमें जो भी इंफेक्शन है जो भी किटाडू है वो दूर हो जाएं कपड़ों में साबुन शेश ना रहे यानि इसके लिए उसे पानी में अच्छी तरह से खंगाल लें अच्छी तरह से कई बारती इन पानी से उस कपड़ों को दोएं ताकि उस कपड़ों में पानी उन कपड़ों में साबुन के जो शेश कोई भी साबुन उसमें ना रहे अच्छे से साफ हो जाए यदि साबुन नहीं रहेगा तो कपड़ा क्या होगा कपड़ों को अच्छी साबुन मतलब कि ऐसे धोए कपड़ों को कि उसमें साबुन ना लगा रहे तो क्या होगा कपड़ों पे साबुन का दाग लगा रहता है तो साबुनना हो तो पानी में ही कपड़ों को थोड़ी दे डाल कर धोले और अच्छे से उसको धूल करके और सुखा करके फिर धूप में डाल देना चाहिए ठीक है धूलाई के लिए आवश्यक सामागरी तो धूलाई के लिए किन-किन चीज़ों की जरूरत पड़ती है ये तो आप सभी जानते ही होंगे कि बालती है, मग है, टब है, पिटना है पिटना क्या होता है? पिटना होता है तॉली और चादर की मैल छुडाने के लिए एक उसको पिटने के लिए पिट पिट कर धोया जाता है कपड़ों को, ठीक है? तो ये लकडी का एक बड़ा सा टुकड़ा होता है, बड़ा टुकड़ा होता है, जो 12 से 15 इंच लंबा होता है जरूरी नहीं है कि मतलब बग इतना ही लंबा होता है और पीछे की तरफ लकडी का हथा होता है, जिस तो पकड़ करके लोग पीटते हैं, कपड़ों को धोते हैं धो भी लोग खास करके, ठीक है? ब्रेश होना चाहिए, रसियां है, हैंगर और क्लिप जिसको जहां पर टांगा जाता है कपड़ा दोने के बाद, फिर वाशिंग मशीन है, उसमें भी दो सकते हैं मेज तता स्लीव बोड जिस पर हम अच्छे से कपड़े को रख करके प्रेस कर सकते हैं उसके बाद इस्तरी होनी चाहिए, प्रेस करने के लिए अच्छे से आगे हम लोग पढ़ेंगे नील लगाना, नील कैसे लगाएंगे कपड़ों में तो सफेद कपड़ों में नील के प्रेयोग से क्या होता है, चमक बढ़ जाती है, कपड़ों की संख्या के अनुसार, पानी ले करके उसमें तीन चाहर भून नील डाल करके हाथ से मिला देते हैं और अच्छी तरह से मिक्स करके कपड़ों को अच्छे से थोड़ी देर के लिए पानी में भीगा देते हैं, फिर उसको बाहर निकाल कर सोखने के लिए फैला दिया जाता है, अब हम लोग पढ़ेंगे कलफ लगाना, कलफ कैसे लगाया जाता है बच्चों, तो देखिए कपड़ों में कड़ापन लाने के कलफ का प्रियोग किया जाता है, तो कलफ कितने प्रकार के होते हैं, कैसे कैसे लगाया जाता है, तो मैदा है, या रारोट है, चावल या साबुदाने का पानी, या बाजार में उपलद है, क्या है, रिवाइब का प्रियोग करते हैं, कलफ लगाने के लिए, कलफ के पतले गोल में गुले कपड़ों को डाल दें, सफेद कपड़ों में नील करते समय ही कलफ कर सकते हैं, थोड़े देर गोल में रहने के बाद कपड़ों को निकाल कर सूखने के लिए डाल दें, उसके बाद आवेशकता के अनुसार क्या करें, यदि कपड़ों को ननी चोड़ें, या हम लोग तो सूती कपड़ों में कडापन लाने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है अरारोट का कलफ है यदि दो चमच अरारोट लिए हैं तो आदा चमच उसमें सुहागा डालेंगे और चौथाई चमच पीसा हुआ मोम इस तरह से हम वो अरारोट का कलफ तयार करते हैं फिर उपरयूग सामागरी कैस वीधी क्या है कि थोड़े से ठंडे पानी में घोल करके उबलते हुए उबलते पानी में डाल देते हैं और चमच से चलाते रहते हैं जब गोल गाड़ा हो जाता है तो उतार करके ठंडा कर लेते हैं और उसका प्रयोग किया जाता है फिर चावल का कलफ कैसे तयार करते हैं तो चावल का कलफ तयार करने के लिए चावल का माड निकाला जाता है दो चम्मच चावल का माड़, चौथाई चम्मच पीसा हुआ मूँ क्या करते हैं कि अच्छी तरह से मिला करके पानी में और गर्म पानी में ठीके इसको डालते हैं और उसके बाद मिश्रड का रंग हलका नीला ना हो जाए यानि कि जब तक उसको घर्म हिलाते रहते हैं मिलाते रहते हैं जब तक उसका रंग नीला ना हो जाए ठीके उसके बाद हम लोग उसको प्रयोग मिलाते हैं मैदा का कलफ कैसे होगा तीन चमश मैदा है आदा चमश सुखा का है चौथाई चमश पीसा हुआ मोम फिर उपर्यूक्त सामागरी को पानी में मिला कर आग पर चड़ा देते हैं इन सारे समान को ठीके फिर चम्मज से चलाते रहते हैं ले के समान गाड़ा होने पर इसे कपड़े में च्छान लेते हैं तथा ठंडे पानी में मिला कर इसका प्रियोग करते हैं फिर प्रेस या इस्त्री तो कपड़ों की सिकुडन और उसमें बचे हुए किटाड़ों को समाप्त करने के लिए उसे इस्त्री या प्रेस किया जाता है यानि कि क्या किया जाता है जब प्रेस करते हैं तो कपड़ों को सुखाने के लिए कपड़ों को में जो चमक लाने के लिए और सिकुडन दूर करने के लिए सूती वस्तरों पर प्रेस करना यानि जो सिकुडन होती है उसको भी सूती वस्तरों पर प्रेस करते हैं जो शीकन होती है वो सब दूर करने के लिए है ना अब देखे वस्तरों पर प्रेस करने से लाव क्या होता है कि उसमें चमक आती है मेला पंदूर हो जाता है और जल्दी इसे वो मेला भी नहीं होता है और देर से गंदा होता है फिर उसके बाद वस्तर की सलवटे खुल जाती है यानि जो भी सीकुडापन होता है वो दूर हो और देखने में अच्छा लगता है दुलाई से संबंदित महतपुर सुझाओ है यानि घर के प्रतेक सदस्वी को कोशिश करनी चाहिए कि वो कपड़े को स्वैम दोए और वस्त्र जैसे बन्याईन है और बहुत सारी चीज़े हैं इन सारे कपड़ों को नियमित रूप से धूल करके और धूप में सुखाएं बच्चों में कपड़े धुलवाने की आदत डालनी चाहिए इससे आदतों में सुधार होगी यानि कि इनकी आदतों को सुधार ने जो गलत कर रहे हैं अच्छी तरह से नहीं धो रहे हैं तो उनको सुधार करके धोएं तीके जो चीज़ नहीं आ रहा है वो अपने से बड़ों से पूछे कैसे धोना चाहिए कितना क्या चीज़ लगाना चाहिए उसमें और कितनी बार पानी से खंगाल करके धोना चाहिए सब चीज़े बड़ों से पूछी जाती है फिर है वस्तों की सुरक्षा कपड़ यदिक समय तक सुरक्षे ठीक ठाक रहे है इसके लिए बहुत सारी बातों को हमको ध्यान में रखना है कपड़ों की धुलाई के बाद जब वे बली बात सूख जाए तो उसको बिल्कुल नमी न रहे तो क्या करना चाहिए कि तह लगा करके और रखना चाहिए इससे फपुन्दी लगने का डर अगर नमी रहेगी तो फपुन्दी लगने का डर रहता है पस्त्रों के सूख जाने पर उनके तंतूओं के ताप सहन करने की शक्ती के अनुसार उस पर भली प्रकार से प्रेस रखनी चाहिए यानि कि बहुत तेज गर्म प्रेस भी ना रख दे वरना क्या होगा कपड़ा जल जाएगा जिस अलमारी या संदूक में वस्तरों को रखा जाए वो सेलन्युक्त ना हो फिर संदूक में कपड़े रखने से पूर्व एक स्वक्ष सूती कपड़ा बिछा देना चाहिए इसके बाद ही अन्य कपड़ों को रखना चाहिए कपड़ों की जरा साभी फट जाने पर उन्हें तुरंत सेल कर रखना चाहिए ठीक है और एक कपड़े को निकालते समय बाकी मुड़ने नहीं चाहिए ठीक है इस बात का हमको ध्यान रखना है तो इस तरह से बहुत सारी चीजें हैं जिसका हमको विशेश ध्यान देना है इसके बाद है कि उनी वस्तरों को सरदी समाप्त होने के बाद ट्रंक में फिनायल की गोलिया मिला करके और नीम की पत्ती या नीम की पत्ती स्वक्ष कपड़ा बिचा करके तब रखना चाहिए इस उनी और रेशमी कपड़ों को तीन चार माँ बाद थोड़ी धूप दिखाते रहना चाहिए फिर गरम पैंट कोट ओवर कोट ये सारी चीज़ें वो हैंगर में अलमारी में टांगने के बाद उस पर कपड़ा लपेड देना चाहिए ठीक है इस तरह से कपड़ों की सुरक् ठीक है बच्चों